सबसे पहले इस स्वागत का आप सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद यह हमारी दूसरी यात्रा है पहली यात्रा कन्या कुमारी से कश्मीर तक थी दूसरी यात्रा मनेपुर से लेकर महराश्टरा मुंबई पहली यात्रा में हमने भारत जोडो शब्द का प्रयोग किया दूसरी यात्रा में हमने भारत जोडो न्याय यात्रा मतलब न्याय शब्द हमने उसमें जोड़ दिया वह यह थोड़ा शान्त हो जाए जब हम पहली आत्रा पर चल रहे थे बहुत सारे लोग आए कहते देखिये आप कनिया कुमारी से कश्मीर तक चल लिए मगर ऐसे बहुत प्रदेश है जहां आप गए नहीं औरिसा नहीं गए गुजरात नहीं गए चतिस गड़ जारकंड नहीं गए तो आपको दूसरी आत्रा करनी चाहिए नियाई शब्त क्यों चोड़ा क्योंकि पहली आत्रा में पता लगा कि जो हिंसा फैल रही है उसका कारण अन्याए है गरीबों के किलाफ श्रमिकों के किलाफ मजदूरों के किलाफ चोटे वी अपारियों के खिलाफ बेरोजगार युवाओं के खिलाफ जहां भी इस देश में देखो आपको अन्याई अन्याई देखेगा तो इसलिए हमने दूसरी आत्रा में नियाई शब जोड़ दिया मैं शुरुआत आपसे दो तीन सवाल पूचके करता हूँ नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के 20-25 सबसे अमीर लोगों का कितना कर्जमाब कितना नई हजारों करोड नई 16 लाक करोड रुप्या अब आम आदमी को ये नंबर समझ ही नहीं आता अदानी को समझ आ जाता है मगर आम आदमी को समझ नहीं आता 16 लाक करोड रुप्या कितना होता है मैं आपको बताता हूँ एक साल मन्रेगा को चलाने में 55,000 करोड रुप्या लगते हैं मतलब नरेंद्र मोधी ने मन्रेगा का 24 साल का पैसा 20-25 लोगों को दे दिया किसानों का कितना कर्जा माफ किया नरेंद्र मोधी ने बुनकरों का कितना माफ किया चोटे वियापारियों कितना किया जो ये युवा कॉलेज की पढ़ाई के लिए ट्यूशन के लिए कर्जा लेते हैं उनका कितना माफ किया कुछ दिन पहले कुछ दिन पहले सुप्रीम कौट कहती है कि ये जो नरेंद्र मोधी ने एलेक्टोरल बॉंड शुरू किये इसके आंकडे स्टेट बैंक ओफ इंडिया को पब्लिक कर दिने चाहिए सुना इसके बारे में अब बात निकलती है कि एलेक्टोरल बॉंड में हजारों करोड रुपए हिंदुस्तान के बड़े-बड़े कोपिट्स ने बीजेपी को नरेंद्र मोधी जी को दिये हजारों करोड रुपए जो भी कॉंट्रैक्ट हिंदुस्तान के सरकार देती है जिस भी कंपनी को देती है उसका एलेक्टोरल बॉंड के मादियम से रिश्वत वो कंपनी बीजेपी को देती है हजारों करोड रुपए कंपनियों पर दबाव डालकर CBI इंक्वाइरी कराकर ED की इंक्वाइरी कराकर income tax का दबाव डालकर उनसे पैसा एक्स्टोर्ट करा जाता है हजारों करोड रुपए हजारों करोड रुपए बीजेपी ने हिंदुस्तान के बड़े बड़े अरब पतियों से लिया बाई और बेनों देश में पिछड़े वर के कितने लोग है देश में पिछड़े वर के कितने लोग है कोई जानता नहीं पिर से बोलो 20 नहीं है 20 भी नहीं है 40 भी नहीं है 50 परसंट आदिवासी कितने है 8 परसंट दलेत कितने 15 परसंट माइनोरिटी कितने 15 परसंट 50 में 15 जोड़ो कितना होता है 65, 65 में 15 जोड़ों कितना होता है 80 में 8 जोड़ों कितना होता है 88, आपकी अबादी 88% है उसमें 5 जनरल कास के गरीब लोग जोड़ दो मुझे बताओ, इस देश में आपकी भागीदारी कहा है मीडिया में आपके लोग हैं क्या एक आपका नहीं है 90% का मीडिया में एक आदमी नहीं देखेगा इसलिए मीडिया वाले आपकी बात नहीं करते कभी मीडिया में आपने कभी किसाने की बात होती हुई देखी मजदूर की बात होती हुई देखी छोटे दुकांदार की बात होते हुई देखी बेरोजगारी की बात सुनी महिंगाई की बात सुनी नई अम्बानी की जी शादी होती है मीडिया में देखा बॉलिवुड के सुपरस्टार मीडिया में दिखते है मोती जी समुदर के नीचे जाते है मीडिया में दिखता है मोती जी कहते है थाली बजाओ, मीडिया में दिखता है मोधी जी कहते है सेलपोन की लाइट चलाओ, दिखता है क्यों क्योंकि आपके तो वहाँ कोई है ही नहीं मीडिया में आपका कोई नहीं, हिंदुस्तान की 200 सबसे बड़ी कंपनियों की लिस निकालो मालिकों की लिस निकालो उसमें 90% का कोई नहीं मुझे नाम दे दो पिछड़े वर्ग का दलित का आदिवाशी का, एक नाम दे दो, जो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 200 कंपनियों का मालिक है मुझे नाम दे दो कोई है ही नहीं सरकार की बात करें, 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार चलाते है पूरा का पूरा बजट वो बांटते है उन में से बता दो 90 में से बता दो पिछड़े वर्ग के कितने OBC कितने 3 100 रुपए अगर हिंदुस्तान की सरकार खर्च करती है OBC वर्ग के अपसर 5 रुपए का निर्णे लेते है दलेत 3 100 रुपए खर्च होते है दलेत अपसर 1 रुपए का निर्णा लेता है 100 रुपए में से और आदिवासी 100 रुपए खर्च होते हैं तो 10 पैसे का निर्णे लेता है प्राइवेट हस्पटालों के इसलेए लिस नेकालो, वहाँ 90% का कोई नहीं प्राइवेट स्कूल, कॉलेज़्ज इसले लिस नेकालो, वहाँ 90% का कोई नहीं तो आप लोग हो कहां? आप लोग मजदूरी करते हो यह जो फ्लावर बनाए नë, यह 90% ने बनाया है ये जो सड़क बनी है ये 90% ने बनाया है मगर इसका जो पैसा बना है वो 5% के बैंक अकाउंट में गया है ये हिंदुस्तान की सचाही है इसलिए हमने नियाई शब भारत जोड़ो यात्रा में रगा दिया आर्थे कन्याई समाजे कन्याई किसानों के खिलाप अन्याई बेरोजगार युवाओं के खिलाप अन्याई किसान कहता है हमें MSP दे दो मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे दो नरेंद्र मोदी जी कहते है नहीं मिलेगी मर जाओ तुम्हें नहीं मिलेगी हमने मैनिफेस्टों में लिगी दिया जैसे हमारी सरकार आएगी हिंदुस्तान के किसानों को मिनिमम सपोर्ट प्राइस कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस हम दिलवा देंगे तो ये लड़ाई है वाई और मैंनों एक तरफ नरेंद्र मोदीजी हिंदुस्तान के 20-25 अरपती और दूसरी तरफ हिंदुस्तान की गरीब जन्ता बेरोजगार लोग पिछडे दलित आदिवासी माइनोरिटी गरीब जन्रल कास के लोग यहाँ पे बुनकरों की अबादी है आपका नरेंद्र मोदी जी ने कभी कुछ किया करजा माफ किया जी एस्टी लागू कर दी नोट बंदी कर दी और जो च्वेटे हुद्योग चलाते हैं जो स्मॉल मीटियम बिजनस चलाते हैं बुनकर लोग हैं उन सब का धंदा खतम कर दिया यह जो दुकानदार हैं स्मॉल मीटियम बिजनस वाले इनको सब को खतम कर दिया क्यूं? क्यूंकि वो सबसे बड़े अरफपत्यों की मदद करना चाहते है तो ये मेरा मेसेज है आपके लिए आप लोगों को जागरुख होना पड़ेगा आपके जेब में से हर रोज पैसा निकाला जा रहा है वो ही बीस लोगों के जेब में जा रहा है पैसेंट जग गया उसने सब बंद हो जाएगा और हिंदुस्तान की राजनेती बदल जाएगी आप मुझसे पूछो पहला कदम क्या है मैं बताता हूँ पहला कदम जाती जनगरना सब की गिंती इस देश में धलित कितने, आदिवासी कितने, गरीब जेनरल कास के कितने, पिछडे कितने, BTS कितने उसके बाद आर्थेक, फाइमेंशल और हिंदुस्तान की हर संस्ता का सर्वे जुडिश्यरी में कितने बड़ी बड़ी कमपणियों में कितने मीडिया में कितने ये दूद का दूद पानी का पानी हम कर देंगे आप हमें मौका दो जाती जन्गरना करेंगे आर्थिक सर्वे इकनोमिक सर्वे और हमारी जो देश की सारी संस्ता हैं इसका सर्वे करेंगे हिंदुस्तान में एक करांतिकारी काम हो जाएगा बदलाब शुरू हो जाएगा आप सबने यहाँ इतने प्यार से मेरी बात सुनी इसके लिए दिल से आपका धनेवाद करता हूँ बहुत धनेवाद नमस्कार जैहिद अबस्तान में एक करते हैं झाल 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 झाल